नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर रहे थे आपके HAL का एग्जामिनेशन के लिए और साथ में जो NMDC के जो एग्जामिनेशन आपके होंगे। तो देखिए अभी तक जितने भी क्वेश्चन सीरीज हमने किया हुआ है तो इसका हमने अलग से प्लेलिस्ट बना दिया है। तो आप लोग जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, वहाँ पे आपको इसका लिंक मिल जाएगा। तो आप लोग वहाँ से जाके प्रीवियस सारे वीडियो को आप लोग देख सकते हो। और देखिए हमने जो है जीके का एक पूरा कंप्लीट PDF नोट्स भी हमने तैयार किया हुआ है, जिसमें कि आपको पूरे कंप्लीट आपको जीके के जितने भी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट आपके होते हैं, जैसे economics, polity, geography, history, static GK और जनरल साइंस का, तो इसमें जो है आपको पूरे कंबाइंड एक ही PDF में आपको मिल जाएंगे। तो आप लोग जो है इससे अपना क्विक रिवीजन कर सकते हैं जीके के। आपके जो भी एग्जामिनेशन आने वाले हैं आपके HAL के लिए खासकर आपको ये काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। इसमें जो है कंप्रीहेंसिव वे में सारे टॉपिक्स का कलेक्शन करके जो है इंक्लूड किया गया हुआ है। तो लिंक इसका आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। और देखिए दोस्तों, हमने एक कोर्स भी लॉन्च किया हुआ है आपका यहाँ पे, अ, जनरल इंग्लिश और जीके का, जिसमें कि आपको जो है यहाँ पे टॉपिक वाइज आपको पूरा कंप्लीट लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे। इन सभी एग्जामिनेशन के लिए केवल एक ही कोर्स में आपका तैयारी यहाँ पे हो जाएगा। तो ये देखिए केवल ओनली वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में अवेलेबल है। तो इसके लिए जो है आप लोग हमारा ऐप डाउनलोड कर लेना, SIRJEE CLASSES के नेम से ही है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक इसका हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। और देखिए जब आप लोग ऐप को डाउनलोड करोगे तो आपको देखिए कुछ इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा। आपको जो है स्टोर सेक्शन में जाना है रजिस्ट्रेशन करने के बाद, और इसके बाद जो है आपको यहाँ पे कोर्स दिख जाएगा। और फिर बाई करने के बाद कंटेंट में जाके आप लोग जो है यहाँ पे लेक्चर और PDF को आप लोग देख सकते हो। तो जो लोग भी एड्स फ्री वीडियो और साथ में कंप्रिहेंसिव में इंग्लिश और जीके का तैयारी करना चाहते हैं तो आप लोग जो है इससे अपना कर सकते हो। लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो यहाँ पे देखिए सेट नंबर सेवन का आपका पहला क्वेश्चन है। अब तक हम लोगों ने छः सेट ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, तो जो लोग नहीं देखा है तो आप लोग इसको देख सकते हैं, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो देखिए यहाँ पे आपका क्वेश्चन है कि which of the following Indians participated in all the three round table conference. तो इनमें से कौन से इंडियंस ने जो है और ती-, तीनों जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो हुए थे उसमें पार्टिसिपेट किए थे। तो इसमें देखिए दिया हुआ है डॉक्टर अंबेडकर, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू और मदन मोहन मालवीय जी। तो देखिए जो थ्री जो, अ, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो हुए थे ये जो है ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंदर में ये होते थे, ब-, इंग्लैंड में एक्चुअली उस समय। तो जो थ्री राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस है जो हु ऑर्गेनाइज हुए थे, तो उस समय इंडियन जो है वो तीनों राउंड टेबल में जो पार्टिसिपेट किए थे तो वो है आपका डॉक्टर बी आर अंबेडकर। तो इसका देखिए राइट आंसर ऑप्शन ए आपका हो जाएगा। तो बी आर अंबेडकर जी है और साथ में जो तेज बहादुर सप्रू है, तो इन्होंने जो है जितने भी तीनों जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुए थे तो उसमें जो है इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। तो ये इंपॉर्टेंट है, आपको पूछा जाता है अंबेडकर और तेज बहादुर सप्रू, तो ये दोनों जो है इन्होंने जो है तीनों जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुए थे पार्टिसिपेट किए थे। और देखिए महात्मा गांधी जी भी से भी आपका पूछा जाता है कि इन्होंने जो है कौन सा राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट किया था, तो ये दूसरे में किए थे। सेकेंड राउंड टेबल जो कॉन्फ्रेंस हुआ था तो उसमें इन्होंने पार्टिसिपेट किया था, फर्स्ट वाले में जो है इन्होंने नहीं किया था।
और जो फर्स्ट जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो स्टार्ट हुआ था तो उसके पहले महात्मा गांधी जी ने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को इन्होंने एसोसिएट किया, मतलब इन्होंने जो इनिशिएट किया हुआ था, स्टार्ट किया हुआ था। तो ये इंपॉर्टेंट है आपका क्वेश्चन, बी आर अंबेडकर तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में और Mahatma Gandhi second round table में, फर्स्ट में इन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया था। फिर अगला देखिए क्वेश्चन आपका है कि when Pakistan invaded the Pak occupied Kashmir, यानी कि जो पीओके का जो रीजन है, आज आप देखे होंगे मैप में आपने जो जम्मू कश्मीर और लद्दाख के ऊपर का पोर्शन जो है आपका, तो पीओके वाला जो पार्ट है, तो वहाँ पे पाकिस्तान ने जो है कब पहली बार वहाँ पे इन्वेड किया, आक्रमण किया था। तो देखिए आपने न्यूज़ सुना, मतलब आपने सुना होगा कि जैसे जो वार हुआ था पाकिस्तान और इंडिया के बीच में बहुत बार हो चुकी है, तो वो मेजर वार जैसे कि आपका बहुत बार हो चुके हैं, लेकिन जो है पीओके में जो पहली बार जो पाकिस्तान ने इन्वेड किया था तो वो है आपका that is in the year 1947। तो 1947 से लेकर देखिए 1948 के बीच में जो है इस समय जो है उन्होंने पहला अपना कश्मीर के लिए पहला, पहला वार उसने इनिशिएट किया था। तो बहुत लोग इसमें देखिए कंफ्यूज जाते हैं, सोचते हैं कि उन्हें 1965 में एक्चुअली में उन्होंने जो है मेजर फाइट किया, स्टार्ट किया था, और इसके बाद फिर 1971 में, तो वो नहीं है, इसमें उन्होंने पहले ही जो है आक्रमण इन्होंने किया था, वो है आपका 1947 में ही। तो इसका देखिए राइट आंसर ऑप्शन ए आपका हो जाएगा। तो उस समय की बात है आपका यहाँ पे जब 1947 इंडो पाकिस्तान जो वार स्टार्ट हुआ था आपका कश्मीर के लिए, तो वो आपका पहले ही हो चुका था 1947 में ही आपका। तो ये जो है हुआ था आपका जैसे जम्मू एंड कश्मीर रीजन में वहाँ पे आपका, और ये जो है जो फोर जो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो युद्ध हो चुके हैं, तो उसमें से आपका ये पहला वार था आपका। तो ये जो है आपका इम्पोर्टेंट है, इसके में आपको कंफ्यूज नहीं होना है यहाँ पे। फिर नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है आपका यहाँ पे कि the process of transfer of hereditary character from one generation to another is known as. तो इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं कि जिसमें देखिए जो हेरिडिटरी जो कैरेक्टर जो होता है, जो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जो ट्रांसफर होती है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं। तो देखिए इस टर्म को बोलाता है म्यूटेशन बोलते हैं हम लोग। तो ऑप्शन बी इसका देखिए आपका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। तो इसमें यही रहता है कि जो हेरिडिटरी कैरेक्टर जो होते हैं ना, तो वो एक जनरेशन से वो दूसरे जनरेशन में जो है ट्रांसफर होते रहती है। और जैसे कि अभी का वायरस है कोरोना वायरस का, तो इसका भी देखिए म्यूटेशन हुआ, पहले फर्स्ट वेरिएंट है, उसके बाद सेकंड वेरिएंट आया। तो यहाँ भी क्या हो रहा है, वो जो वायरस है वो म्यूटेशन किया अपना, म्यूटेंट म्यूटेंट हुआ उसका। तो ये टर्म है आपका, बस आपको याद रखना है यहाँ पे। और इसके बाद फिर देखिए अगला आपका दिया हुआ है यहाँ पे क्वेश्चन है कि what is the currency of Israel. तो इजराइल की करेंसी क्या है, तो देखिए इसका आंसर आपका हो जाएगा shekel, option A is the right answer. Israel की करेंसी सेकल है। तो देखिए दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट कंट्रीज के जो करेंसी है उनके कैपिटल और करेंसी, ये दो चीज़ आप लोग याद कर लेना। ये पूरा कंप्लीट लिस्ट हमने दिया हुआ है, PDF में आपको मिल जाएगा। तो देखिए इसमें आपका जैसे अफगानिस्तान है तो इसकी करेंसी अफगानी, अर्जेंटीना है तो इसका है पेसो, ऑस्ट्रेलिया है तो इसका ऑस्ट्रेलियन डॉलर आपका हो जाएगा, बांग्लादेश का टाका है, भूटान का नगुलत्रम इसका है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है याद रखना आप लोग।
और इसके बाद देखिए कंबोडिया का रियाल है इसका, कनाडा का कैनेडियन डॉलर है, चिले का देखिए चिलो पेसो इसका होगा, चाइना का देखिए इसका दो है, एक रम्बीनी है और दूसरा युआन भी है। फिर इसके बाद देखिए अगला आपका क्यूबा का, क्यूबन का भी पेसो ही है और साइप्रस का देखिए इसका पाउंड है। और इसके बाद इक्वाडोर है तो इक्वाडोर का जो करेंसी है इसका है सुक्रे। फिर इजिप्ट का देखिए, इजिप्ट का जो है इसका इजिप्टियन पाउंड है। फिजी की बात करते हैं तो इसका भी फिजियन डॉलर है आपका। फ्रांस का देखिए बात करते हैं तो फ्रांस का देखिए फ्रैंक है और जर्मनी का इसका देखिए मार्क है और डेस्च मार्क दोनों नाम से आपका आ सकता है। और हंगरी का फोरियंट है और इंडिया का इंडियन रुपी आप जानते ही है। ईरान का इसका करेंसी है रियाल और इराक का है दिनार। उसी तरीके से इजराइल का देखिए इसका करेंसी जो है तो वह न्यू इजरायली सेकल, तो आपका कोई एक ही नेम मिलेगा वहाँ पर आपका। फिर उसके बाद देखिए इटली है तो इटली का भी जो है जमैकन डॉलर है और जापान का येन है। अब देखिए इसमें दो चीज़ आप लोग याद रखना है यहाँ पे, जापान का येन वाई एन है और चाइना का युआन है वाई यू ए एन, तो इन दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है, ये आप लोग ध्यान रखना। और जॉर्डन का देखिए इसका दिनार है, जॉर्डन दिनार, और नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया दोनों का जो करेंसी है इनका वोन है। और उसके बाद फिर देखिए जो लाओस है इसका है कीप, और मलेशिया का देखिए इसका मलेशियन डॉलर ही है। और उसके बाद फिर मालदीव्स का इसका देखिए होता है रुपया, और मॉरिशस का ही मॉरिशस रुपया है, और म्यांमार का है इसका कयाट है, और नेपाल का नेपाली रुपीज़ है। तो इस तरीके से जितने भी इंपॉर्टेंट कंट्रीज है आपके, तो ये पूरा लिस्ट दिया हुआ है, तो आप लोग इसको याद कर लेना। और भी इंपॉर्टेंट जितने भी करेंसी आपके हैं तो उन सभी का लिस्ट हमने PDF में दिया हुआ है। फिर देखिए अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे कि when did the C V Raman receive the Nobel Prize. तो सी वी रमन को जो है नोबेल प्राइज कब मिला था? तो देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन को करने से पहले जितने भी इंडियंस, मतलब जो इंडियन ओरिजिन थे, बाहर वो भले ही रहते थे लेकिन वो इंडियन ओरिजिन के ही थे, तो उनको जो नोबेल प्राइज मिल चुका है, तो आप लोग जो है इस लिस्ट को पूरा याद कर लेना। ये जो है क्वेश्चन आपसे पूछा ही जाएगा, इसमें से किसी भी तरीके से पूछा जाएगा क्वेश्चन आपका कि कितने लोगों को मिल चुका है नोबेल प्राइज और इसके साथ में जो है उनको किस फील्ड में दिया गया है और कौन से ईयर में दिया गया हुआ है। तो ये तीनों चीज़ जो है इंपॉर्टेंट है। और ये भी रहता है कि सबसे पहले नोबेल प्राइज़ किसको दिया गया था, तो ये आपका लिस्ट क्रम में दिया हुआ है, तो आप लोग जो है इसी क्रम में इसको याद रख सकते हो। तो देखिए सबसे पहले दिया गया था रविन्द्रनाथ टैगोर जी को दिया गया था लिटरेचर के फील्ड में 1913 में दिया गया था इनको। फिर उसके बाद सी वी रमन को दिया गया था फिजिक्स के क्षेत्र में, जो कि यही क्वेश्चन आपको पूछा गया था, और कब दिया गया था तो इनको 1930 में दिया गया था। फिर इसके बाद देखिए जो सर हरगोविंद खुराना है, तो इनको देखिए मेडिसिन के क्षेत्र में दिया गया था 1968 में। फिर इसके बाद मदर तेरेसा को भी देखिए ये जो है इंडियन ओरिजिन, मतलब जो है ये इंडियंस नहीं थे, लेकिन ये फिर जो है बाद में इंडियंस में इन्होंने नागरिकता ले लिया था, तो इनको पीस के लिए दिया गया था, यानी कि शांति के लिए, और ये दिया गया था इनको 1979 में। फिर इसके बाद है आपका सुब्रमण्यम चंद्रशेखर है, तो इनको देखिए फिजिक्स के क्षेत्र में दिया गया था 1983 में। उसके बाद फिर अमर्त्य सेन को दिया गया था इकोनॉमिक साइंस के फील्ड में और इनको दिया गया था 1998 में। फिर उसके बाद देखिए जो वेंकट रमन रामाकृष्णन है तो इनको केमिस्ट्री के क्षेत्र में दिया गया था 2009 में। और फिर उसके बाद जो है कैलाश सत्यार्थी है जो कि इनको पीस के लिए दिया गया था, यानी कि जो शांति के क्षेत्र में जो दिया गया था 2014 में। और उसके बाद फिर अभिजीत बनर्जी जो कि लेटेस्ट है, इनको इकोनॉमिक साइंस के क्षेत्र में दिया गया था 2019 में। तो कुल इस तरीके से टोटल जो है 9 दिए गए हैं आपके नोबेल प्राइज, जो कि इंडियन ओरिजिन से थे, भले ये फॉरेन में रहते थे लेकिन ओरिजिन जो है ये इंडियंस थे। तो इस तरीके से यहाँ पे क्वेश्चन आपका देखिए पूछा गया था सी वी रमन का, तो इनको कब दिया गया था आपका, तो ये ईयर आपका था यहाँ पे that is in the year 1930। तो ऑप्शन सी करेक्ट होगा। इस तरीके से कोई भी क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा तो आप लोग जो है इसी तरीके से मार्क करना। तो आप लोग एक क्रम में याद रखना, आप लोग उस लिस्ट को याद कर लेना अच्छे से, आपका कोई भी क्वेश्चन आएगा तो उससे आपके बन जाएंगे। ये जो है PDF में हमने दिया हुआ है पूरा कंटेंट। फिर इसके बाद देखिए यहाँ पे आपका दिया हुआ है क्वेश्चन आपका कि the mass density of kerosene is, तो मास डेंसिटी जो किरोसिन का होता है तो वो क्या होगा। यहाँ पे देखिए ऑप्शन दिया हुआ है, इससे आपको थोड़ा सा समझ में आएगा कि more than water, equal to water, less than water या नन ऑफ the above. तो देखिए जो मास डेंसिटी होता है किरोसिन का, तो जैसे कि देखिए पहले आप किरोसिन के बारे में समझिए, किरोसिन जो आपका ऑयल जो रहता है तो वो जो है वाटर से हल्का होता है, यानी कि वो लाइटर होता है डेंसिटी के टर्म्स में भी हम बात करते हैं तो। तो आपने एक्सपेरिमेंट भी किया होगा, जैसे किरोसिन को अगर हम वाटर में डालते हैं तो आप देखते होंगे किरोसिन जो है वो ऊपर ही रहता है, मतलब नीचे वो नहीं जाता है। आप लोग उसको देख सकते हैं एक्सपेरिमेंट करके कि डेंसिटी जो है किरोसिन का तो वो लाइटर होता है एज कंपेरिजन टू वाटर। तो इस कारण जो है वो क्या होगा आपका, यानी कि उसका जो डेंसिटी जो रहेगा मास डेंसिटी किरोसिन का, तो वो जो है आपका वाटर से कम ही रहेगा, लेस ही रहेगा आपका यहाँ पे। तो इस तरीके से आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन सी यहाँ पे हो जाएगा, that is less than the water. Density यहाँ पे पूछा था मास डेंसिटी किरोसिन का क्या होगा, तो वो वाटर से कम होगा। और डेंसिटी कितनी होती है किरोसिन का, देखिए इसका होता है that is eight hundred twenty two, eight hundred twenty K G per metre cube के वॉल्यूम के हिसाब से आपका दिया हुआ है यहाँ पे, कि इसका मतलब ये आपका हो गया कि अगर हम मान लीजिए 1000 लीटर का किरोसिन हम लेते हैं तो ये आपका कितना वेट रहेगा, 120 के जी ही रहेगा आपका। तो इस कारण से जो है इसके क्या है, ये लाइटर होता है और ये जो है आपका वो पानी के ऊपर ही रहेगा, ये डूबेगा नहीं। नेक्स्ट देखिए कि Shyama Prasad Mukherjee port is located in which city. तो जो श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो पोर्ट है तो ये कौन से, कौन से सिटी में ये लोकेटेड है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा that is Kolkata. तो देखिए जो कोलकाता पोर्ट आपका है, जैसे कि ये पहले जो पोर्ट आपका था तो इसका नाम चेंज करके अब चेंज इसका कर दिया गया है श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट। तो ये जो है आपका कोलकाता में लोकेटेड है।
तो देखिए जितने भी इंपॉर्टेंट जो सी पोर्ट्स हैं, मेजर सी वाटर ट्रांसपोर्ट से जो पोर्ट जो होते हैं आपके, तो उसमें से जो मेजर जो पोर्ट है आपके, तो वो कौन कौन से हैं उसका लिस्ट आपको तैयार रखना होगा और इस सभी सभी का आपको याद रखने होंगे। तो देखिए टोटल ऐसे थर्टीन मेजर पोर्ट्स हैं और इसके साथ में और भी बहुत सारे माइनर और इंटरमीडिएट पोर्ट्स हैं और जितने भी कोस्टल एरियाज है हमारे, कोस्टल स्टेट जितने भी है, तो उनके किनारे जो है ये सारे बनाए गए हुए हैं मेजर पोर्ट्स। तो इसमें देखिए इसमें जो आपका दिया हुआ है जो पोर्ट्स आपके वेस्टर्न कोस्ट में, आप जानते हैं कि दो तरीके, एक वेस्टर्न कोस्ट है और इधर आपका वेस्टर्न कोस्ट है। तो वेस्टर्न कोस्ट के साइड में जो है आपका टोटल यहाँ पे टोटल छः पोर्ट है, जिसमें कि आपका पहला है दीनदयाल पोर्ट ट्रस्ट आपका है। तो ये देखिए जैसे कि इसका नाम जो है कंडला पोस्ट, इसका नाम पहले था, इसका भी चेंज कर दिया गया है, दीनदयाल पोर्ट कर दिया गया यहाँ पे। तो ये इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसका भी याद नाम याद रख लेना। और ये कौन सा स्टेट में थी, ये गुजरात में आपका है। और ये जो है आपका एक टाइडल पोर्ट है। और ये जो है आपका नॉर्दर्न इंडिया की बात करते हैं तो लार्जेस्ट सर्विंग पोर्ट है। फिर दूसरा आपका है मुंबई पोर्ट ट्रस्ट, जो कि आपका ये महाराष्ट्र में है, तो नाम से ही आपको कोई दिक्कत नहीं, आराम से आप बता सकते हैं कौन सा स्टेट में है। और ये जो है आपका एक नेचुरल हार्बर पोस्ट है। और ये देखिए सबसे बिजिएस्ट पोर्ट है इंडिया का। और उसके बाद दूसरा पोर्ट आपका है that is Jawaharlal Nehru port trust, जिसे कि नवासेरा पोर्ट के नाम से भी जाना जाता है, तो ये भी आपका महाराष्ट्र में ही है। और जो मुंबई पोर्ट है, आप जानते हैं कि ये जो आपका एक सबसे बिजिएस्ट पोस्ट है, तो इसका ट्रैफिक हैंडलिंग कम करने के लिए जो है तो ये बनाया गया था दूसरा जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट। फिर उसके बाद अगला आपका है मोरमुगाओ पोर्ट ट्रस्ट, तो ये आपका गोवा में है और ये जो है आयरन और एक्सपोर्ट को जो है ये हैंडल करता है। फिर इसके बाद पांचवा आपका यहाँ पे है न्यू मैंगलुरु पोर्ट ट्रस्ट, जो कि आपका कर्नाटक में है। फिर इसके बाद देखिए अगला आपका कोची पोर्ट ट्रस्ट है, तो कोची ये केरल में आपका है यहाँ पर ये, और एक तरीका का एक नेचुरल पोर्ट है आपका। तो जितने भी स्पाइसेस और साल्ट जो होते हैं तो उसके एक्सपोर्ट को ये हैंडल करता है। फिर नेक्स्ट देखिए अगला आपका यहाँ पे है, जो कि ये सारे पोर्ट आपके ईस्ट कोस्ट में है। आपने अभी तक देखा वो सारे वेस्टर्न कोस्ट में आपके है। तो ईस्टर्न साइड में जितने भी पोर्ट आपके हैं, तो यहाँ पे पहला आपका है, और नीचे सब स्टार्ट करते हैं साउदर्न साइड से। तो इसमें पहला आपका है बीओ चिदम्बरम पोर्ट ट्रस्ट, जो कि इसे ट्यूटीकोरिन पोस्ट के नाम से ही जाना जाता था इसको। तो ये जो है आपका तमिलनाडु में है और ये जो है सबसे साउदर्न मोस्ट मेजर पोर्ट है इंडिया का। फिर इसके बाद देखिए एक और आपका चेन्नई पोर्ट ट्रस्ट, तो ये तमिलनाडु में ही है, तो इसको याद करने में कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। और ये जो है एक तरीके का एक आर्टिफिशियल पोर्ट है आपका और सेकेंड बिजिएस्ट पोर्ट है इंडिया का आफ्टर मुंबई। तीसरा आपका है कामराजार पोर्ट लिमिटेड है, जो कि इसे इनोर पोर्ट के नाम से भी जाना जाता है यहाँ पर, तो ये भी तमिलनाडु में है। इनफैक्ट तमिलनाडु में जो है आपका तीन पोर्ट है यहाँ पे, तो ये जो है आप लोग याद कर लेना इन तीनों को। और ये देखिए जो कामराजार पोर्ट आपका जो है, जिसे इनोर पोर्ट भी बोला था आपका यहाँ पे, तो ये जो है आपका ये फर्स्ट कॉरपोरेटेड पोर्ट है आपका इंडिया का, यानी कि ये जो है प्राइवेट ओनर के द्वारा ये रन किया जाता है आपका। और बाकी जितने भी अदर मेजर पोर्ट है जितना लिस्ट में दिया आपका, तो ये सारे गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेट, मतलब गवर्नमेंट के द्वारा ये सारे एडमिनिस्ट्रेट किए जाते हैं। लेकिन जो आपका कामराजार पोर्ट आपका है, तो ये जो है कॉरपोरेटेड है, यानी कि ये जो है प्राइवेट ओनर के द्वारा रन किए जाते हैं। फिर अगला देखिए विशाखापट्टनम पोर्ट ट्रस्ट है, तो विशाखापट्टनम जानते हैं कि आंध्र प्रदेश में आपका है, तो ये जो है आपका क्या होगा, आंध्र प्रदेश में ही होगा। तो और ये इंडिया का सबसे डीपेस्ट पोर्ट भी है।
फिर इसके बाद देखिए अगला आपका है पारादीप पोर्ट ट्रस्ट है, जो कि आपका उड़ीसा में है ये, और ये जो आपका एक नेचुरल हार्बर है। फिर इसके बाद देखिए अगला आपका है doctor Shyama Prasad Mukherjee port trust. तो ये देखिए पहले हल्दिया और कोलकाता पोर्ट के नाम से भी जाना जाता था ये, तो इसका नाम चेंज करके अब कर दिया गया है doctor Shyama Prasad Mukherjee port trust. तो ये जो है आपका वेस्ट बंगाल में है और ये जो है आपका एक रिवर इन पोर्ट है हुगली रिवर पे। फिर इसके बाद देखिए अगला आपका पोर्ट ब्लेयर में भी एक पोर्ट आपका है जो कि अंडमान निकोबार आइलैंड में आपका है ये, और इसको थर्टींथ मेजर पोर्ट डिक्लेयर किया गया था। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, यहाँ पे पूछा जा सकता है, तो याद रखना। तो जितने भी देखिए पोर्ट आपका है तो हमने आपको बता दिया, और लिस्ट आपको ये पूरा PDF में आपको मिल जाएगा। इनफैक्ट PDF में आपको पूरा कंप्लीट जितने भी इंपॉर्टेंट जो कलेक्शन किए गए क्वेश्चन के आपको सारे के सारे मिल जाएंगे एक ही, एक ही PDF के अंदर में। फिर अगला देखिए क्वेश्चन है आपका कि where is the headquarter of World Tourism Organization located. तो हेडक्वार्टर इसमें पूछा गया है कि वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन का इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे लोकेटेड है। तो देखिए जो वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन जो है आपका, तो ये जो है आपका यूनाइटेड नेशन का ही एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है, और जो कि ये जो है आपका जैसे जितने भी जो टूरिज्म होते हैं यूनिवर्सली तो उन सभी के लिए ये रिस्पॉन्सिबल होता है। और इसके साथ में इसके हेडक्वार्टर की बात करते हैं तो ये है आपका स्पेन के शहर मैड्रिड में है इसकी। तो वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पे लोकेटेड आपका है, तो that is Madrid Spain. तो ऑप्शन सी आपका क्या होगा, सही हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों और भी जो इंपॉर्टेंट जो हेडक्वार्टर्स है आपके जितने भी मेजर जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो हमने इसका भी कलेक्शन किया हुआ है और आपको सारे PDF में भी ये मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपका दिया हुआ जैसे इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन आपका है, तो इसका हेडक्वार्टर लंदन में ही है, और इसके साथ में कॉमनवेल्थ ऑफ नेशन का और एमनेस्टी इंटरनेशनल का, इन तीनों का हेडक्वार्टर लंदन में ही है आपका। तो आप इसको याद कर सकते हो इजली में I am common man in London. तो कॉमन आपका तीन वर्ड आपको इसमें देखिए आपको मिलेगा, एक कॉमन इसमें आपको मिलेगा यहाँ पे, और इसके बाद आपका मैरीटाइम का भी है, और एक आपका है एमनेस्टी इंटरनेशनल। फिर इसके बाद देखिए जो फूड और एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो आपके रहेंगे तो वो आपका मिलेगा रोम इटली में, मतलब इटली में सब मिलेंगे आपको अधिकतर। तो इसमें एक आपका जैसे दिया हुआ है कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, तो यह है आपका इटली के शहर रोम में। फिर इसके बाद देखिए अगला है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, तो ये जो है आपका बर्लिन में है। फिर इसके बाद देखिए South Association for Regional Cooperation जो सार्क है, इसके हेडक्वार्टर है आपका काठमांडू में। और ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन जो है आपका, तो इसकी जो हेडक्वार्टर है वो है जिद्दा में, यानी कि सऊदी अरबिया में है। फिर इसका इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का जो हेडक्वार्टर आपका दिया स्विट्जरलैंड के शहर लुजैन में है। इसके साथ में आप और भी देख सकते हैं यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंटल प्रोग्राम के हेडक्वार्टर है इसका केन्या नैरोबी में। फिर इसके बाद देखिए अगला United Nation Development Programme UNDP, तो ये जो है आपका यूएसए के शहर न्यूयॉर्क में है। इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन की हेडक्वार्टर जो है आपका ये स्विट्जरलैंड के शहर जेनेवा में आपका है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की बात करते हैं तो ये देखिए द हाग नीदरलैंड में आपका है। फिर इसके बाद वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, तो ये जो है आपका इटली के शहर रोम में है। तो देखिए यहाँ पे फूड और एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो आपके रहेंगे तो ये आपका इटली रोम में मिलेगा। तो ये आप लोग इस तरीके से याद कर लेना यहाँ पे।
फिर नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्वेश्चन आपका है कि Surat is located in the banks of which river. तो सूरत जो है ये कौन से रिवर के बैंक पे लोकेटेड है? तो देखिए सूरत जो शहर आपका है तो ये जो है आपका ये ताप्ती नदी किनारे आपका है ये। तो ऑप्शन बी इसका देखिए राइट आंसर आपका हो जाएगा। तो देखिए जितने भी इंपॉर्टेंट सिटी है और वो कौन से रिवर बैंक पे आपका है, तो इस तरीके क्वेश्चन आपका पूछा जाता है। तो यहाँ पे देखिए लिस्ट हमने तैयार किया हुआ है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं सिटी उज्जैन, तो उज्जैन जो है आपका तो ये क्षिप्रा नदी किनारे आपका है। नासिक की बात करते थे आपको गोदावरी नदी के, और उसके बाद जबलपुर की देखिए बात करते थे ये नर्मदा रिवर पे है आपका ये। फिर उसके बाद बेलूर जो आपका है तो ये आपका ये गाछी नदी पे। फिर इसके बाद कानपुर जो शहर आपका है तो ये गंगा नदी किनारे आपका है ये। फिर उसके बाद लखनऊ का जो मेजर बैंक इसका रिवर बैंक पे सिचुएटेड है तो वो आपका गोमती नदी है। फिर हरिद्वार का देखिए इसका गंगा आपका हो जाएगा, डबलिन का जो है लीफे हो जाएगा, लिस्बन का आपका टैगस हो जाएगा, और बैंकॉक का छाव फेरा आपका हो जाएगा, और रोम का टिग्रिस है, और बगदाद का आपका टिग्रिस, रोम का आपका देखिए टीबर आपका है, और बगदाद का बगदाद का जो है आपका इसका टिग्रिस होगा। फिर इसके बाद देखिए जो खार्तूम आपका है तो इसका है नाइल, पर्थ का आपका जो है स्वान है आपका, और बर्लिन का स्प्री है, और वियना का इसका डेन्यूब आपका हो जाएगा, और बेलग्रेड का भी आपका डेन्यूब हो जाएगा। फिर इसके बाद लुधियाना का देखिए इसका सतलज नदी है, अहमदाबाद का साबरमती, टोक्यो का सुमिदा, और कोलंबो का केलानी, और अयोध्या का सरयू नदी है। तो जितने भी सिटीज है और जो कौन से रिवर बैंक पे सिचुएटेड है तो इनसे क्वेश्चन आपका पूछा जाता है, तो ये आप लोग याद कर लेना है यहाँ पे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि the first women external affair minister of India was. तो यहाँ पे जो है आपको पूछा पूछा गया क्वेश्चन है कि एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर में जो पहली महिला जो बनी थी तो वो आपको बताना है यहाँ पे इंडिया की तरफ से। तो इसमें देखिए बहुत लोग कंफ्यूज हो सकते हैं यहाँ पे, तो सुषमा स्वराज में भी बहुत लोग इसको मारेंगे आंसर इसका। लेकिन देखिए जो इंदिरा गांधी थी तो ये जो है इन्होंने इस पोस्ट पे सबसे पहली बार इन्होंने जो है इस पोस्ट पे बनी थी, तो इसका राइट आंसर आपका इंदिरा गांधी आपका हो जाएगा। हालांकि अगर पूरा कार्यकाल पूरा करने के लिए मतलब जो लंबे समय तक बनी थी तो वह है आपका सुषमा स्वराज, जो कि ये सेकेंड वुमेन थी जो कि इस पोस्ट के ऑक्यूपाई की हुई थी। तो पहले कौन है? इंदिरा गांधी। तो ये इंपॉर्टेंट है आपका, ये याद रखना आप लोग। तो thank you दोस्तों, आपको कैसा लगा ये लेक्चर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। और देखिए इसी तरीके से आगे भी सेट आपको हम प्रोवाइड करते रहेंगे, और PDF जो है जीके का इसका जो है आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, तो आप लोग उसको ज़रूर पढ़ के जाना, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल मिलेगा एग्जामिनेशन में। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।